हेलो फ्रेंट्स नेस्ट कोश्चन देखते हैं कुश्चन नंबर सेवन कोश्चन नंबर सेवन हमारा है दा डिस्ट्रिभीउशन बिलो गिप्स दा वेट्स ओफ थर्टी स्टूडेंट्स यह दो को टेवल दिया गया है सबसे पहले हम इसका निकाले कि क्युमिलेटिक फ्रिक थ्र्टीन और 6 को प्लस करो तो कितना था 19 तो कितना था 25 25 और 3 कोमगा तो 28 और 2 तो फर्टीध यह टेOh upon 2 equal 15 अब देखिये 15 हमारा किन के between आ रहा है इसके बीच में आएगा ना तो इसके बीच में जो आ रहा है तो अब क्या करें कि 15 से बड़ी जो value 15 से बड़ी value तो इसके सामने जो हमारी value है ये हो जाएगा हमारा F क्या हो जाएगा यहां पर ये frequency होगी और इसके सामने वाला जो ये होगा ये model class होगा ठीक है ना तो यहां से हमारा जो L निकलेगा वो होगा हमारा 55 और H हमारा निकलेगा H इक्वल हो जाएगा 60 माइनस 55 यानि 5 ठीक है ना और हमारा जो cumulative frequency होगी इससे उपर वाली value हो जाती है हमारी C F ठीक है जे दियान लगना बस जे value देखना इसके बिट भी ना रही इसके बिट भी ना रही तो जो बड़ी value है C F में इससे बड़ी उसके सामने वाला हमारा F हो जाएगा और उससे पहले तो एन अपांट तो हमारा कितना है 15 प्लस सॉरी 15 माइनस C F कितना है C F 13 अपांट और फ्रिकेंजी कितना है 6 और C F हमारा 13 और यहां पर H कितना है हमारा 5 ठीक है ना तो यह 55 प्लस 15 में इससे जारा 13 माइनस करेंगे तो कितना हैगा 2 इंटू 5 अपांट 6 तो 55 प्लस 25 जा 10 अपांट 6 ठीक है ना तू 5 जा 10 टू 3 जा अब 3 का जरा 5 में डिवाइट कीजिए त्री का डिवाइट किया तो 3 बन जा 3 और 5 में से 3 गया तो तो आएगा यहां पांट और 3 6 जा 18 और फिर 3 6 जा 18 यानि यह आ गया 55 प्लस 1.66 ठीक है ना 1.66 तो यह 66 चलता ही रहेगा ना तो इसको हम लगबग 67 लेख सकते हैं कि वह 66 चलेगा तो यह हो जागा 55 56.67 ओके यह हो गया कुश्चन नंबर 7 का आंसर